Hi friends, मैं doctor Mirza Waqar Beg day 2 of my keto challenge में आप सबका welcome करता हूं। दोस्तों, ये वीडियो मैं Arifa's kitchen and world पे अपलोड कर रहा हूं, तो आप लोग please Arifa's kitchen and world को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम लोग कुछ एपिसोड्स अपने डे के इस चैनल पे भी डालेंगे और कुछ हम लोग वर्सेटाइल डॉक्टर महा के चैनल पे हम लोग अपना डे शेयर करते रहेंगे। तो डे 1 आपने देखा है, डे 1 का लिंक मैं इसमें दे दूंगा। जो लोग आरिफा's किचन एंड वर्ल्ड पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनको डे 1 का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और चलिए देखते हैं आज हमने ब्रेकफास्ट में क्या किया। Today is day 2 of our keto challenge and you can see our breakfast. We are going to have boiled eggs with coffee, without milk, without sugar, and some cubes of butter. Because the basic concept of keto diet is to have more fat. Day 2 का जो मेन अट्रैक्शन है, बहुत लोग ने रिक्वेस्ट की थी कि आरफा जी से कहिए कि कुछ ketogenic diet की रेसिपी डालें, तो आरफा ने कुछ रेसिपीज़ आज शेयर की हैं। तो मैं अब अपना व्लॉग आरफा शौकत के हवाले करता हूँ। आरफा जी, आपका welcome है, आइए और बताइए कि आज आपने क्या बनाया।
हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं Arifa Shaukat, Arifa's kitchen and her world से आप लोगों के सामने हाजिर हूँ अपनी आज एक नई रेसिपी लेके। दोस्तों, काफ़ी गैप हो गया, बहुत दिनों बाद मैं आप लोगों के आज रूबरू हूँ अपनी रेसिपीज़ लेके, क्योंकि मेरी बेटी स्टेट से आई हुई थी और मैं उनके साथ थोड़ा बिजी थी और अपने व्लॉग्स डाल रही थी। तो आप लोग ये ना समझिएगा कि मैं व्लॉग्स ही सिर्फ डाल रही हूँ, अब मैं व्लॉग्स के साथ साथ रेसिपीज़ भी आप लोगों को बताऊँगी। तो लोगों के काफ़ी इसरार पे कि आप रेसिपीज़ नहीं डाल रही हैं, तो फिर आज मैं फिर हाजिर हूँ, मैं रेसिपीज़ इंशाल्लाह डालती रहूँगी। तो दोस्तों, आज जो मैं रेसिपी आप लोगों को बताने जा रही हूँ वो है boti Kabab. और ये boti Kabab जो हैं ये कीटो फ्रेंडली कबाब्स हैं। और क्योंकि दोस्तों मेरा इस साल का रेजोल्यूशन था कि मुझे अपना वेट डाउन करना है, इसको रिड्यूस करना है, अपने आप को स्लिम करना है, जिसको लेके हम लोगों ने ketogenic diet जो है वो शुरू की है। तो उसको उसी के एक पहलू को आज मैं लेके हाजिर हूँ। आज जो मेरा लंच होगा वो है ये पपीते वाले कबाब होते हैं, boti Kabab, इनको मैं बना रही हूँ। तो दोस्तों आप लोग इंग्रेडिएंट्स देख लीजिए। दोस्तों, ये 1 किलो मटन है और ये बोनलेस मैंने कराया हुआ है। और ये पपीता है, ये अराउंड 150 ग्राम से 150 ग्राम। और ये दो टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट है।
और दोस्तों ये मसाला है, इसमें 2 टेबलस्पून धनिया है, धनिया साबुत, 2 टेबलस्पून ज़ीरा है और ये 15-20 जो हैं ये सुर्ख मिर्चें हैं और इन सबको मैंने भून के रख लिया है, इनको मुझे भी पीसना है। और दोस्तों ये नमक है 1.5 टीस्पून और ये 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पपीता पीस के रख लिया है बारीक और ये देखिए ये मैंने धनिया मिर्चें ज़ीरा भी पीस लिया है। अब मैं इसको मैरिनेशन कर रही हूँ। ये देखिए सबसे पहले हम लगा देंगे पपीता इसमें। ये हमने जितना भी लिया है ये सब पपीता हमने लगा दिया और इसके साथ ही हमने नमक गरम मसाला डाल दिया और हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने लहसुन अदरक का पेस्ट मिला दिया इसमें और ये हमने धनिया मिर्ची ज़ीरा जो हमने पीसा था ये सब लगा दिया। तो ये हमारी boti Kabab की जो रेसिपी है उसको हमने मैरिनेट कर दिया है। ये सब हमने इसमें लगा के रख दिया है। वो 2.5 से 3 घंटा मैरिनेट करें मैरिनेट इसको। तो अब मैं इसको रख दूंगी और इसका मैरिनेशन होगा और फिर इसको मैं सिर्फ बघार दूंगी। दोस्तों इसमें बेसन भी भून के पड़ता है, लेकिन क्योंकि मैं कीटोजेनिक रेसिपी बना रही हूँ, कीटो फ्रेंडली, तो इसलिए मैं इसमें बेसन नहीं डालूंगी क्योंकि Keto Diet में बेसन मना है, तो इसलिए मैं बेसन नहीं इंक्लूड कर रही हूँ इसमें। सिर्फ मैंने ये सब मसाले लगा दिए हैं। ये जो कबाब है ये 2 मरहलों पर मुश्तमिल है, एक मैरिनेशन, दूसरा कुकिंग। तो अब देखिए दोस्तों ये मैरिनेट होके हमारा ये गोश्त जो है ये तैयार। और अब हम चलते हैं कुकिंग की। दोस्तों ये पैन हमारा प्री हीटेड है, ये मैंने इसमें ऑयल डाल दिया। ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही डालूंगी क्योंकि कीटोजेनिक है। और दोस्तों मैं इसमें ऑनियन नहीं डालूंगी। ये मैंने इसमें 2 तेज पत्ते डाल दिए और अब मैं ये इसमें मटन डालने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाह। अब हम इसको 20-25 मिनट के लिए छोड़ देंगे और फिर हम इसको फ्राई भून भान के उतार लेंगे। हमारे boti Kabab तैयार। ये देखिए दोस्तों अब मैं इसको फ्राई कर रही हूँ। अच्छा से ये भुन जाएगा तो फिर हम इसको बाहर निकाल लेंगे और इसको सर्व कर देंगे। ये अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसको बिल्कुल सिम पे किए दे रही हूँ और मेरा फाइनल इंग्रेडिएंट केवड़ा वाटर, ये मैंने हल्का सा केवड़ा डाल दिया इसमें और अब मैं इसको डिश आउट कर रही हूँ।
यस फ्रेंड्स, तो आप लोगों ने देखा मेरे कीटो फ्रेंडली boti Kabab तैयार हैं। ये हमारा आज का लंच है। तो चलिए चलते हैं डाइनिंग टेबल पर।
हाँ तो दोस्तों, हम लोग का day 2 of keto challenge चल रहा है और I think so far it is going good. Arfa, आज आपने हमें क्या बना के खिला रही है भाई लंच में?
मैंने आज आप लोगों के लिए बनाया है कीटो फ्रेंडली boti Kabab.
ओके,
ये मटन के हैं, इनमें पपीता लगा के मैंने बनाए हैं बोटी कबाब।
वेरी गुड। खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है भाई and I hope it will taste good as well. और ये क्या है?
उम्मीद है पसंद आएगा। ये मैंने सैलेड बनाई है, ये सारे ये कैबेज और ब्रोकली और ये ओलिव्स वगैरह डाल के इनको बनाया है। ऊपर से ओलिव ऑयल भी इसमें मैंने स्प्रिंकल किया है, तो ये भी बड़ी हेल्दी है।
ओके, एक्चुअली दोस्तों, जो बेसिकली Keto Diet का जो कंसेप्ट है कि इसमें हमें फैट ज़्यादा लेना है, अराउंड 60 to 70% fat है। तो अगर हम लोग जैसे मीट और ये ज़्यादा खा रहे हैं, अंडा ज़्यादा खा रहे हैं, तो इसमें प्रोटीन बढ़ रहा है, तो हमें अपने फैट कंटेंट को बढ़ाना है। इसीलिए अगर आपने सुबह देखा होगा कि हम लोग ने जो ब्रेकफास्ट में किया उसमें कुछ अलग से हमने बटर इस्तेमाल किया, कुछ बटर के क्यूब्स भी हमने खाए, और इसमें भी जो सैलड है इसमें भी आरफा ने इसको ऑलिव ऑयल वगैरह डाला हुआ है, because we need to increase our fat content. मेरे पास जो सवाल आ रहे हैं कि भाई वेजिटेरियंस के लिए क्या ऑप्शन है Keto Diet में, तो I am sorry to say vegetarians के लिए ऑप्शन वाकई बहुत कम है, क्योंकि ले देखिए एक पनीर बचता है, तब आप पनीर को कितने फॉर्म में खा सकते हैं। और आप यही देखिए बाकी Keto Diet में क्या क्या ऑप्शंस आपको मिलेंगे वेजिटेरियन में और नॉन वेजिटेरियंस के लिए, ये हम लोग एवरीडे आपको कुछ ना कुछ अपडेट देते रहेंगे। तो स्टे ट्यून्ड, बाकी डिनर में मुलाकात होती है। Let's enjoy the food.
हाँ तो फ्रेंड्स, हमने boti Kabab अपने खाए, हमें बहुत पसंद आए, बहुत टेस्टी थे। मैं आप लोगों को भी रिकमेंड करूंगी कि आप लोग ये कीटो फ्रेंडली boti Kabab ज़रूर बनाएं और इसको वेजीज के साथ, सैलेड के साथ, जैसा कि मैंने बनाया था, आप लोग खा के देखिए, आप लोगों को बिलीव मी बहुत मज़ा आएगा। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की रेसिपी, मेरा व्लॉग। हाँ तो फ्रेंड्स, आज ये हमारे Keto Diet का सेकेंड डे चैलेंज का डिनर है। तो दोस्तों देखिए, आज मेरी बेटी शिजा ने ये देखिए क्रीमी गार्लिक फिश बनाई है, जो कि देखने से बहुत टेस्टी लग रही है। इसके साथ ये सैलेड है, लीफी सैलेड है विद बेल पेपर एंड चिकन। तो ये आज हम लोग का डिनर है, हम लोग इसको करने को जा रहे हैं। देखने से बहुत ही ज़्यादा मज़े का लग रहा है मुझे, शिजा ने बहुत मेहनत की है। हम लोग ये डिनर लेने जा रहे हैं।
हाँ तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा कि हमारा डे 2 आज ख़त्म हुआ और ऊपर वाले का करम है कि it was a successful day 2। We had no complications. अभी तक Keto flu के सिम्टम्स हम लोगों को नहीं आए हैं। थोड़ा बहुत मेरे ख्याल से जो हल्की सी सर दर्द या हैवीनेस थी वो आज नहीं हुई, कल फर्स्ट डे हुई थी। हंगर पैंग्स अभी भी हो रहे हैं, तो इसका मतलब अभी भी हमारी बॉडी में कीटोसिस पूरी तरह से शुरू नहीं हुई है, क्योंकि ये कहा जाता है Keto Diet पे होने के बाद भूख कम लगती है, बट अभी तो हम लोग को भूख जल्दी जल्दी लग रही है और थोड़ा थोड़ा हम लोग ले भी रहे हैं। हम लोगों ने थोड़ा अपना फैट का कंटेंट बढ़ाया और ये वीडियो आज Arifa's kitchen and her world पे अपलोड किया जाएगा और आरिफा ने अपनी आज रेसिपी भी बताई है, तो मैं तो खुश चल रहा हूँ और ऊपर वाले से दुआ है। और जिस तरह से आप लोगों के कमेंट्स और मुझे सपोर्ट मिल रहा है, मुझे खुशी हो रही है। And I am sure lot of people are waiting कि भाई देखो इनका वकार का क्या हासिल होता है, उसके बाद ही शुरू करी जाएगी। तो let's see, ये वीडियो आप लोग Arifa's kitchen and her world पे देखिए। और कल का जो डे 3 का व्लॉग है वो महाज डॉक्टर वर्सटाइल डॉक्टर महा के चैनल पे हम लोग डालेंगे, so that because we all are doing keto diet, so we all should be a part of it and you are also a part of it. तो आरिफा, आप क्या कहना चाहेंगी?
मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, बड़े मज़े मज़े के खाने खाने को मिल रहे, खाने को पहले मिलते थे ज़्यादा, लेकिन वो रोटी वगैरह से इतना मज़ा नहीं आता था। अब जो हम बिल्कुल प्योरली मतलब ऐसे जो फैट ले रहे हैं या प्रोटीन्स ले रहे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत इंजॉय लग रहा है।
बिल्कुल,
अगर ये एक इफ़ेक्टिव हुआ और हमने कामयाबी के साथ एक महीना कर लिया, तो मुझे लगता है कि मैं इसको आगे भी कंटिन्यू करूँगी।
डेफिनेटली डेफिनेटली।
<laughs> तो
ठीक है दोस्तों, तो we are signing off. आप अपने चैनल के लिए
हाँ, तो अब मैं आप लोगों से इजाज़त चाहती हूँ। आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट कि आप लोग मेरे channel Arifa's kitchen and her world को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि मेरा हर आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे, और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए।
जो डे 1 का मेरा ब्लॉग है वो डॉक्टर मिर्ज़ा वकार बेग के चैनल पे पड़ा हुआ है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। और हम लोग इसी तरह से अपने 30 दिन के चैलेंज को रोटेट करते रहेंगे डिफरेंट चैनल्स पे। और मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ हम तीनों के चैनल्स को देखते रहिए और हमारे इस कीटो चैलेंज को फॉलो कीजिए और चैनल्स को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye, take care, see you.